कुछ ही दिनों के बाद में आपका RSCIT का मुख्य एग्ज़ाम होने वाला है। फ्रेंड्स, 31 जनवरी को होने वाले RSCIT exam के लिए आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक महत्वपूर्ण model paper. फ्रेंड्स, स्वागत है आपका संध्या कंप्यूटर के यूट्यूब चैनल पर। मैं गोविंद कुमार इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मेन एग्ज़ाम में उचित हेल्प करूंगा। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाला हर नया model paper आपके सामने सबसे पहले पहुंच सके। फ्रेंड्स, बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। उससे पहले मैं आपको एक बता देता हूँ फ्रेंड्स, हमने इस चैनल के माध्यम से एक अलग से आपके लिए प्लेलिस्ट बनाई है जो RSCIT important exam के नाम से मैंने यहाँ पे एक अलग से प्लेलिस्ट डाली हुई है। फ्रेंड्स, आप उस प्लेलिस्ट के ऊपर जाके जितने भी model paper जो 31 जनवरी के लिए मैंने बनाए हैं अवश्य रूप से देखें। फ्रेंड्स, बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। क्या लिखा हुआ फ्रेंड्स, कुछ भी मुद्रण करने से पहले किस प्रकार की आदत डालें। फ्रेंड्स, हमें पूछ रहा है कि आप अगर किसी डॉक्यूमेंट की प्रिंट लेना चाहते हो तो उससे पहले हमें किसकी आदत डालनी चाहिए। नंबर ए पे लिखा हो प्रिंट पूर्वावलोकन, नंबर दो पे लिखा हो प्रिंट निकालने की, नंबर तीन पर लिखा हो दस्तावेज को ओपन करने की, नंबर चार पे लिखा हो फाइल को सेव करने की। फ्रेंड्स, पहली बात तो आपको समझना क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है। फ्रेंड्स, आपको 35 मिनट का समय दिया, 35 क्वेश्चन के लिए एक घंटे का समय दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप आसानी से व्यवस्थित क्वेश्चन को पढ़ के उसका आंसर दे सकते हैं। चौदह क्वेश्चन आपको राइट करने पड़ेंगे मिनिमम, और अधिकतम आप कितने भी कर सकते हैं, माइनस मार्किंग कोई नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, आप सभी क्वेश्चन अटैम्प्ट अवश्य रूप से करें। हाँ, क्वेश्चन को थोड़ा सही से देखिए ताकि आपको कंफ्यूज ना हो। देखिए फ्रेंड्स, इसमें लिखा हुआ कुछ भी मुद्रण यानी प्रिंट लेने से पहले हमें किसकी आदत डालनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपको याद रखना है कि प्रिंट लेने से पहले यूजर को प्रिंट पूर्वावलोकन की आदत डालनी चाहिए, यानी इसे प्रिंट प्रीव्यू करना चाहिए कि हमारी प्रिंट कैसे निकलेगी ताकि हमारी प्रिंट मतलब इसकी वेस्ट ना हो। ठीक है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा नंबर ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नंबर दो पे लिखा हुआ प्रोजेक्टर को कंप्यूटर या लैपटॉप से कॉन्फ़िगरेशन करने के कितने प्रकार है। फ्रेंड्स, कंप्यूटर को प्रोजेक्टर से कनेक्ट करने के टाइप्स पूछे गए हैं, यानी how many types of connected to projector, है ना फ्रेंड्स। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसके अंदर क्या होगा, देखो computer only, duplicate extended, projector only या उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड्स, कंप्यूटर ओनली भी होता है, डुप्लीकेट भी होता है, एक्सटेंडेड भी होता है और कंप्यूटर ओनली भी होता है। फ्रेंड्स, ये चारों ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए तीनों as it is correct answer होंगे। और फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे नंबर डी, यानी उपरोक्त सभी हो जाएगा। बढ़ते हैं फ्रेंड्स यहाँ आगे वाले क्वेश्चन की ओर। आउटलुक माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज किस प्रकार के खातों का समर्थन करता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा विकसित किया गया माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक एक ईमेल की तरह यूज होने वाला एक प्रोग्राम है। फ्रेंड्स, हालांकि आपको याद रखना है इसमें अकाउंट के अलग अलग टाइप्स होते हैं। इस, इस क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा गया है, आउटलुक माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज किस प्रकार के खातों का समर्थन करता है? तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है पीओपी थ्री का भी करता है, I am A P का भी करता है। फ्रेंड्स नंबर ए व बी यहाँ पे दोनों राइट आंसर हो जाएगा, यानी यहाँ पे आपको ए व बी दोनों करना है, क्योंकि I M A P होता है और ये पी ओ पी थ्री होता है। आउटलुक में कोई ईमेल डाउनलोड करने की आवश्यकता पड़े तो आप पी ओ पी कर लेना, ठीक है फ्रेंड्स। आगे वाले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ईमेल संदेश का उत्तर देने के लिए किस पर क्लिक करेंगे? फ्रेंड्स वो सभी को आना चाहिए। ईमेल संदेश का उत्तर देना चाहते हो तो क्या करेंगे? सेंड, तो सेंड तो फ्रेंड्स भेजने के लिए हो जाएगा। इनबॉक्स आए हुए मैसेजों का संग्रह हो जाएगा। रिप्लाई और रिप्लाई ऑल। तो फ्रेंड्स इन्होंने क्या बोला है कि ईमेल में उत्तर देने के लिए किस पर क्लिक करेंगे? तो फ्रेंड्स अकेले को उत्तर देने की बात हो रही है, रिप्लाई हो जाएगा। सभी को एक साथ आंसर देना तो आप रिप्लाई ऑल करेंगे, अदरवाइज राइट आंसर यहाँ पे रिप्लाई हो जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, भारत में साइबर अपराध और इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स से संबंधित कानून है। फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। साइबर सिक्योरिटी के लिए बना कौन सा एक्ट है? तो फ्रेंड्स एक्ट 2000 हो जाएगा। फ्रेंड्स IT act कौन सा हो जाएगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत बार ये क्वेश्चन बनता है एग्जाम में, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। IT act 2000 किसका समर्थन करता है फ्रेंड्स? तो ये सूचना प्रौद्योगिकी के लिए बनाया गया ऐप है, यहाँ पे एक्ट कह सकते हैं फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं। इलेक्ट्रॉनिक रूप में अश्लील जानकारी छापना किस प्रकार की धारा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। अभी जो छह दिसंबर को एग्जाम में क्वेश्चन आया था उसमें यह पूछा गया था कि कंप्यूटर स्रोत कोड के साथ में किसी भी प्रकार की छेड़छाड़ करना किस प्रकार की धारा को इंगित करता था। तो फ्रेंड्स वहां पे राइट आंसर था 65 था, बट यहाँ पे पूछा गया है कि इलेक्ट्रॉनिक रूप में अश्लील जानकारी छापना किस प्रकार की धारा है। तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इलेक्ट्रॉनिक रूप में अश्लील जानकारी छापना एज ए 67 हो जाएगा। फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? 67 हो जाएगा। जबकि हैकिंग और क्रैकिंग के लिए उपयोग में होने वाली धारा हो जाएगी 66 हो जाएगी। कंप्यूटर स्रोत कोड के साथ में छेड़खानी करना यहाँ पे 65 हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस टाइप से आपको पूरा याद रखना है ताकि आपको कोई भी क्वेश्चन बने एग्जाम में कंफ्यूज ना हो। हमलावर संक्रमित विज्ञापनों को अपलोड कर किस प्रकार का हमला करता है? फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हमलावर संक्रमित विज्ञापनों को अपलोड कर किस प्रकार का हमला करता है। तो फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ये जो क्वेश्चन बना है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डिनाइल ऑफ सर्विसेज, हम वेब हमले, मेलवर्टाइजिंग या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इन्होंने विज्ञापन के द्वारा किसी भी प्रकार का जो साइबर थ्रेट हमें पहुंचाया जाता है वो एज ए मेलवर्टाइजिंग का रूप माना जाता है। क्या होगा friends right answer number C यहाँ पे सही आंसर माना जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, पावर पॉइंट प्रस्तुतिकरण में प्रयुक्त किया जा सकता है।
पावर पॉइंट प्रस्तुतिकरण में प्रयुक्त किया जा सकता है तो hyperlink, smart art, clip art यानी सभी प्रयुक्त किए जा सकते हैं। एज ए राइट आंसर यहाँ पे उपरोक्त सभी हो जाएगा फ्रेंड्स। ये फ्रेंड्स जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप हमारे चैनल पर जाके सभी model paper को अवश्य देखें। फ्रेंड्स आप कुछ ही टाइम देखने से आपका अगर पेपर में अच्छा मार्क्स, अच्छे परसेंटेज बन रहे हैं तो क्यों ना आप देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं आगे बढ़ता हूँ। आगे वाले क्वेश्चन की और क्या लिखा हुआ है, एक सेल की रेंज के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। फ्रेंड्स सेल जो होती है वो किस माध्यम से उसकी रेंज किस टाइप से प्रदर्शित होगी, तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है जो भी सेल होती है उन हमेशा उनके बीच में कॉलन का सिंबल लगता है। अगर उनके रेंज को सिलेक्ट किया जाता है तो उसके बीच में मतलब इसकी यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे नंबर बी वाला सही हो जाएगा। जो भी होता है फ्रेंड्स उसके बीच में अगर ऐसे डॉट का लगता है तो वो कहलाता है फ्रेंड्स सेमी कॉलन हो जाएगा। फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, वो सेमी कॉलन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस टाइप से आपको याद रखना है कि यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, नंबर बी वाला यहाँ पे सही माना जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, वर्कशीट में एक स्थान से फॉर्मेटिंग को कॉपी कर किसी दूसरे स्थान पर फॉर्मेटिंग अप्लाई करने के लिए आप किसका उपयोग करोगे। फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में बना हुआ है, बन सकता है। तो होम कॉपी और होम पेस्ट, कंट्रोल सी और कंट्रोल वी ऑप्शंस यूज करके, कंट्रोल पेस्ट होम पेस्ट का, या स्टैंडर्ड टूल बार पर उपस्थित फॉर्मेट पेंटर। तो फ्रेंड्स राइट आंसर यहाँ पे नंबर डी वाला हो जाएगा कि जो होम टैब होता है उसमें एक ग्रुप का नाम होता है क्लिप बोर्ड ग्रुप। तो क्लिप बोर्ड ग्रुप के अंदर जाके आप फॉर्मेट पेंटर का उपयोग करके किसी भी प्रकार की दी हुई फॉर्मेटिंग पहले से अन्य वर्ड के ऊपर लागू की जा सकती है। फ्रेंड्स फॉर्मेट पेंटर की शॉर्टकट कीज कई बार एग्जाम में पूछी गई है। तो फॉर्मेट पेंटर की शॉर्टकट कीज होती है फ्रेंड्स कंट्रोल शिफ्ट के साथ में सी होती है। क्या होती है? कंट्रोल शिफ्ट के साथ में सी होती है। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसी भी डॉक्यूमेंट को पासवर्ड करने के लिए किस ऑप्शंस का यूज करते हैं? फ्रेंड्स आप किसी भी डॉक्यूमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं किसका उपयोग करेंगे? तो पैराग्राफ, रिबिन, इनक्रिप्ट डॉक्यूमेंट या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इनक्रिप्ट डॉक्यूमेंट कर लेंगे। क्या हो जाएगा इससे राइट आंसर नंबर सी यहाँ पे सही हो जाएगा। जैसे आप इनक्रिप्ट विथ पासवर्ड करेंगे तो वहाँ पे आप कोई भी पासवर्ड लगा के डॉक्यूमेंट को एज ए प्रोटेक्ट कर सकते हैं। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, डॉक्यूमेंट में एक नया पैराग्राफ ऐड करने के लिए कौन सी प्रेस की जाती है, कौन सी की को प्रेस किया जाता है? फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पैराग्राफ ऐड करना चाहते हैं तो कंट्रोल दबाने से ऐड होगा, अल्ट दबाने से ऐड होगा, या एंटर से या एस्केप से। तो फ्रेंड्स मैं बता देता हूँ, कंट्रोल और यहाँ पे अल्ट दिया हुआ ये कॉम्बिनेशन कीजिए, अकेली कार्य करेगी नहीं, यानी ये तो दोनों हो गए नहीं। एस्केप से किसी प्रोग्राम से बाहर आया जा सकता है। तो यहाँ पे पीछे बसा एंटर, यानी एंटर के माध्यम से फ्रेंड्स आप जितनी बार ज़्यादा बार एंटर दबाएंगे तो एक टाइम ऐसे मतलब कि आप पेज के एंडिंग में जाते हैं, मतलब इसके नया पेज यहाँ पे आपके सामने ओपन करवाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, पेज ओरिएंटेशन ऑप्शंस किस टाइप में उपलब्ध है friends? Page layout, reference view या मेलिंग। तो जो पेज लेआउट होता है इसमें पेज साइज होती है, पेज का ओरिएंटेशन होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पेज लेआउट। पेज ओरिएंटेशन को एक्चुअली दो भागों में विभाजित किया जा सकता है फ्रेंड्स, एक का नाम होता है पोर्ट्रेट तो दूसरे का नाम होता है लैंडस्केप, ठीक है फ्रेंड्स। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंड्रॉइड फोन में ऐप्स इंस्टॉल करने के लिए आप क्या विकल्प यूज करेंगे? सभी को मालूम होना चाहिए friends, YouTube, Google app, Google Play Store या गूगल क्रोम। तो फ्रेंड्स गूगल क्रोम होगा नहीं, यूट्यूब होगा नहीं, गूगल ऐप होगा नहीं। फ्रेंड्स क्या हो जाएगा right answer? Google Play Store हो जाएगा। मोबाइल में किसी भी ऐप या गेम सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने की सुविधा जिस प्रकार गूगल प्ले स्टोर देता है, तो अगर कंप्यूटर में पूछे विंडोज टेन का वह एप्लीकेशन जो आपको गेम सॉफ्टवेयर आदि इंस्टॉल करने की सुविधा देता है, तो फ्रेंड्स वहाँ पे आप विंडो स्टोर करना क्या करेंगे फ्रेंड्स, विंडो स्टोर कर लेंगे। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, पासपोर्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। आगे वाला क्वेश्चन है कि पासपोर्ट आवेदन के संदर्भ में पीएसके का अर्थ है, तो फ्रेंड्स पासपोर्ट सेवा केंद्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? पासपोर्ट सेवा केंद्र हो जाएगा। पीएसके का पूरा नाम फ्रेंड्स हो जाएगा पासपोर्ट सेवा केंद्र। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, राजस्थान सरकार ने किस माध्यम से नागरिकों की सभी विभागों की, फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम में आता है, अब की बार आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। राजस्थान सरकार ने किस माध्यम से नागरिकों की सभी विभागों की ई सेवाओं तक पहुंच को सरल बनाने के लिए एक पहल की है? फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो single login interface, Aadhaar single log या भामाशाह, तो फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पे एसएसओ हो जाएगा, सिंगल साइन ऑन हो जाएगा। फ्रेंड्स क्या हो जाएगा? सिंगल साइन ऑन, और ऐसे डायरेक्टली ऐसे लिखा हुआ मिलेगा तो फ्रेंड्स आपको याद रखना एसएसओ हो जाएगा। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? एसएसओ हो जाएगा, सिंगल साइन ऑन हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, जिसमें विभिन्न प्रकार की योजनाएं से संबंधित जो भी आता है जब सरकार से जुड़े हुए सब इसमें बताएंगे। जीपीएस मॉनिटरिंग और बायोमेट्रिक उपस्थिति प्रणाली है। फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जीपीएस मॉनिटरिंग और बायोमेट्रिक उपस्थित प्रणाली है, तो आर डबल एस रास, राज एईएम, राज ई साइन या जी I S S. Friends बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो GPS geographical information system, GPS एक तो होता है फ्रेंड्स ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम होता है, तो एक होता है फ्रेंड्स जीपीएस यानी जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर बताइए क्या होगा, जल्दी बताइए क्या होगा यहाँ पे।
फ्रेंड्स राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा नंबर डी यानी जी I S S. आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट है फ्लिपकार्ट, उत्पादक की श्रृंखला, पैसे की बचत, सामान लौटाना, भुगतान के विकल्प या उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड्स ये सभी होते हैं, सभी को मालूम होगा, है ना। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, ट्विटर यूजर को कितने कैरेक्टर को संदेश भेजने की सुविधा देता है फ्रेंड्स? 120, 130, 140, 150। तो फ्रेंड्स राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा 140 हो जाएगा। क्या हो जाएगा? 140 यहाँ पे राइट हो जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सा मोबाइल वॉलेट का उदाहरण नहीं है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। ऑनलाइन माध्यम से किसी पेमेंट का लेन देन करना जो भी कार्य होता है तो फ्रेंड्स उसके लिए फ्रेंड्स एक मोबाइल वॉलेट बनाए जाते हैं, गूगल पे, फ़ोन पे, ये सारे मोबाइल वॉलेट के उदाहरण हैं। तो इन्होंने यहाँ पे पूछा है फ्रेंड्स कि इनमें से कौन सा एक मोबाइल वॉलेट का उदाहरण नहीं है। तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है एस बी I बड़ी होगा, भीम होगा, पेटीएम होगा, जबकि क्रेडिट कार्ड नहीं होगा। आया समझो फ्रेंड्स क्या नहीं होगा यहाँ पे राइट आंसर क्रेडिट कार्ड, ये खुद एक एटीएम कार्ड का प्रकार है जो मोबाइल वॉलेट नहीं माना जाता है। इंटरनेट पर भेजी गई सूचना छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित होती है जिसे कहते हैं। फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पैकेट्स, पीपी, पीपी, पीपीज, ईमेल के प्रकार या मैसेजेस। तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है कि इस इंटरनेट के द्वारा भेजे, इंटरनेट पर भेजे गए छोटे छोटे टुकड़े जो भी होंगे पैकेट्स कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे फ्रेंड्स? पैकेट्स। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, यूआरएल का विस्तार सभी को फ्रेंड्स आना चाहिए, मैंने बहुत सारा इसके बारे में मतलब आगे बताया हुआ आपको। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। यूआरएल का पूरा नाम हो जाएगा फ्रेंड्स यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर हो जाएगा, uniform resource locator. Number C यहाँ पे सही आंसर माना जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, एक कंप्यूटर को ऑन यानी चालू करने की प्रक्रिया कहलाती है, सभी को मालूम है फ्रेंड्स क्या कहलाएगा यहाँ पे? बूटिंग कहलाएगी। क्या कहलाएगा? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पे? बूटिंग हो जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, कंप्यूटर के साथ संयोजन के रूप में इस्तेमाल करने वाले प्रिंटर में से कौन टोनर का उपयोग करता है? फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो टोनर या सूखे पाउडर की बात हो रही है तो फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर इसका लेजर प्रिंटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नंबर सी यानी लेजर प्रिंटर। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, मोबाइल में छोटी दूरी पर डेटा शेयरिंग करने के लिए किसका उपयोग करेंगे? मोबाइल में छोटी दूरी पर डेटा शेयरिंग करने के लिए किसका उपयोग करेंगे फ्रेंड्स? तो छोटी दूरी के लिए बोला यहाँ पे मोबाइल के अंदर, तो फ्रेंड्स राइट आंसर ब्लूटूथ हो जाएगा। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? ब्लूटूथ यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 26, एक ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक हस्तांतरित सेवा है।
तो ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक हस्ताक्षर सेवा, तो यहाँ पे राज ई साइन हो जाएगा फ्रेंड्स। क्या हो जाएगा? ई साइन हो जाएगा, राज ई साइन। ठीक है फ्रेंड्स, राइट आंसर यहाँ पे नंबर ए हो जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, इनमें से कौन कंप्यूटर की लिमिटेशन को परिभाषित करता है? तो फ्रेंड्स बात कंप्यूटर लिमिट पूरी हो जाती है, गति होती है, शुद्धता भी होती है, परिश्रमशीलता भी होती है, लेकिन कंप्यूटर का आईक्यू नहीं होता है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर यहाँ से आपको याद रखना है फ्रेंड्स, राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? नंबर डी यहाँ पे सही आंसर माना जाएगा। Number D is a correct answer. आगे क्वेश्चन को देखते हैं friends, denial of services computer में करता है। तो कंप्यूटर को ओवरलोड, कंप्यूटर को चालू, ए व बी दोनों ही इनमें से कोई नहीं। फ्रेंड्स कंप्यूटर को ओवरलोड करने वाला एक ये दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर कहलाता है, जिसको कंप्यूटर के अंदर एक वायरस या नुकसान पहुंचाने वाले के रूप में देखा जा सकता है। तो ये क्या करता है, कंप्यूटर के ऊपर हमले करके कंप्यूटर को ओवरलोड कर लेता है, यानी यहाँ पे राइट आंसर नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एम एस पावर पॉइंट 2010 में निम्न में से कौन सा स्लाइड में डिफॉल्ट पृष्ठ सेटअप ओरिएंटेशन होता है? फ्रेंड्स एम एस पावर पॉइंट के अंदर पेज तो होता नहीं, होती है स्लाइड। तो फ्रेंड्स स्लाइड का जो डिफॉल्ट ओरिएंटेशन होता है वो होता है फ्रेंड्स लैंडस्केप होता है। कैसा होता है फ्रेंड्स? लैंडस्केप होता है। और अगर एम एस वर्ड की पूछे तो उसमें हो जाएगा फ्रेंड्स पोर्ट्रेट हो जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, किस व्यू में स्लाइड कोई छोटी तस्वीरें नजर आती है? फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो स्लाइड की छोटी छोटी तस्वीरें नजर आएगी, वो होगा फ्रेंड्स स्लाइड शॉर्टर व्यू। क्या हो जाएगा friends? Slide sorter view right answer हो जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, स्प्रेडशीट में एक पंक्ति तथा कॉलम का इंटरेक्शन कहलाता है। स्प्रेडशीट में एक पंक्ति तथा कॉलम का इंटरसेक्शन कहलाता है। तो फ्रेंड्स क्या कहलाएगा? उन दोनों से मिलने वाला जो इंटरसेक्शन कहलाएगा फ्रेंड्स सेल कहलाएगा। क्या कहलाएगा फ्रेंड्स? नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एम एस पावर पॉइंट 2010 में डिफॉल्ट व्यू होता है फ्रेंड्स, बहुत ही important question है। M S power M S Word 2010 में डिफॉल्ट व्यू होता है। तो friends print layout, normal, web layout या आउटलाइन, जल्दी बताइए फ्रेंड्स क्या होगा डिफॉल्ट व्यू। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको राइट आंसर यहाँ पे याद रखना है, एम एस वर्ड में दो हज़ार, एम एस वर्ड दो हज़ार दस में डिफॉल्ट व्यू होगा। आ, क्या होगा? Print layout, normal, web layout या आउटलाइन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा नॉर्मल, यहाँ पे सही आंसर माना जाएगा। आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, इनमें से क्या पावर पॉइंट से संबंधित नहीं है? एनिमेशन, स्लाइड, ट्रांजिशन या सीट। तो एनिमेशन होता है, स्लाइड होता है, ट्रांजिशन होता है, जबकि सीट होती है फ्रेंड्स एक्सेल से संबंधित होती है। किससे संबंधित फ्रेंड्स? माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल से संबंधित हो जाएगी। नेक्स्ट आगे वाले क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड्स, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन निम्नलिखित में एप्लीकेशन प्रोग्राम का एक इच्छा है। तो Libre Office, Star Office, Open Office या एम एस ऑफिस। तो फ्रेंड्स राइट आंसर सभी को मालूम है, माइक्रो एमएस का पूरा नाम ही क्या होता है? माइक्रोसॉफ्ट होता है, तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का ही इच्छा होगा। आगे वाले क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन को फ्रेंड्स देखते हैं। एम एस पावर पॉइंट में बने प्रेजेंटेशन का बाय डिफॉल्ट नाम क्या होता है? फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डिफॉल्ट नाम हो जाएगा फ्रेंड्स प्रेजेंटेशन फर्स्ट हो जाएगा। एम एस पावर पॉइंट से डिफॉल्ट प्रेजेंटेशन फर्स्ट हो जाएगा। एम एस वर्ड में क्या हो जाएगा? डॉक्यूमेंट फर्स्ट हो जाएगा। ए, और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको याद रखना है जो बुक फर्स्ट या वर्कबुक फर्स्ट होता है वो एक्सेल के अंदर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपने हमारा वीडियो एंड तक देखा, इसके लिए थैंक यू। और फ्रेंड्स मिलते हैं हम एक कल नए आगे वीडियो में, जिसके अंदर आपको एक महत्वपूर्ण model paper दिखेगा। फ्रेंड्स वो model paper आप देखना, आपको कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वो model paper होगा। तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि जो भी हम आपके लिए model paper बनाए वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ठीक है फ्रेंड्स, धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।